Hello everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम Preet tiwari. आज मैं आप लोगों के साथ दो ब्यूटीफुल से बन hairstyle बता रही हूँ जो कि आपको पार्टी में, वेडिंग में ट्राई कर सकते हो। बहुत ही आसानी से आप बना लोगे। तो मैं इस डमी के साथ बना रही हूँ। अगर आपको डमी का हेयर कलर चेंज देखना है तो फटाफट मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि मैं न्यू डमी ले सकूँ और उस पर अच्छी अच्छी ब्राइडल्स बन आपको आपके साथ शेयर कर पाऊँ। तो इस तरीके से आपको सिंपली एक पोनी बना लेनी है। सबसे पहले एक डोनेट बन की मदद से दो cute and easy wedding bun, party bun आपको बता रही हूँ मैं यहाँ पे। तो इस तरीके से मैंने पोनी बना ली है। पोनी को थोड़ा टाइटली बना लेना है। एक डोनेट बन लेना है। डोनेट बन आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो, कितना बड़ा छोटा आपको बन चाहिए उसके अकॉर्डिंग। तो डोनेट बन को इस तरीके से रबर बैंड के ऊपर लगा दिया है। देन एक यूपिन लेंगे और डोनेट बन को स्कैल्प के हेयर के साथ इस तरीके से लगा देंगे ताकि हमारा डोनेट बन इधर से उधर सरके नहीं। अभी आपको क्या करना है, सारे हेयर को इस तरीके से नीचे की तरफ कर लेंगे और ऊपर से रबड़ बैंड पतला वाला लेके इस तरीके से लगा देंगे। ओके, आई होप कि आपको क्लियर दिख रहा हो। सॉरी गाइस, मैं बिल्कुल सीरियस मोड में वीडियो बना रही हूँ तो प्लीज़ इग्नोर इट। मैंने इस तरीके से बनाया है ताकि इसमें अच्छे से आपको पूरा दिख सके और पूरा क्लियर, आई होप कि क्लियर दिख रहा हो। अब इस तरीके से थोड़ा थोड़ा लेयर लेना है बालों का, उसको टू पार्ट्स में डिवाइड करना है और आपस में ट्विस्ट करना है और डोनेट बन के चारों तरफ से लपेट देना। बहुत ही प्यारा लुक आएगा आपको आपके बालों का। फ्रंट hairstyle देखना है तो कमेंट बॉक्स में बताना, फ्रंट hairstyle भी शेयर करूँगी। डेली मैं इसी तरीके की helpful and beautiful hair style आप लोग के साथ शेयर करते रहती हूँ। तो इसी तरीके से ट्विस्टिंग कर करके आपको डोनेट बन को पूरा अच्छे से कवर करना है, करना है। तो इस तरीके से ट्विस्टिंग करते जाएंगे और इस तरीके से करके यू पिन से इसको सिक्योर कर देंगे दूसरी साइड में ले जाके। जब तक आपका पूरा डोनेट बन हाइड ना हो जाए तब तक आपको इस तरीके से बनाते जाना है। डोनेट बन अच्छे से छिप ना जाए पूरा। देखिए इतना पतला लेयर लेना है, अच्छे से कॉम करना है, टू पार्ट्स में डिवाइड करना है। देन इसको इस तरीके से ट्विस्ट कर देना है। ट्विस्ट करके एंड तक ट्विस्ट कर लेना है। देन डोनेट बन के ऊपर इस तरीके से सिंपली लगा देना है एंड यू पिन से सिक्योर कर देना है दूसरी साइड में। ओके, अब आपको फिर से अगेन इसी तरीके से करते जाना है जब तक आपको लास्ट तक देखिएगा, वीडियो स्किप मत कीजिएगा कि लास्ट में थोड़ा सा डिफरेंट बनाया हुआ है तो अच्छे से आपको समझ में आ जाए। तो इस तरीके से किया है और इसको अच्छे से डोनेट बन के ऊपर से लगाते हुए यू पिन से सिक्योर कर देंगे। अब दूसरी साइड से लेंगे, इसी तरीके से बनाएंगे ताकि दूसरी साइड में अगर हमारा फिनिशिंग लुक ना हो तो अच्छे से फिनिशिंग आ जाए। अब दूसरी साइड भी इसी तरीके से ट्विस्ट करेंगे और दूसरी साइड से लेके आएंगे और डोनेट बन के ऊपर से इस तरीके से लगाते हुए यू पिन से सिक्योर कर देंगे। यू पिन को अच्छे से लगाते जाइएगा जिससे कि आपका जो आपने जो ट्विस्टिंग बनाई है वो इधर उधर ना जाए और एक साथ चिपकी हुई दिखे और बहुत सुंदर सा लुक आ जाए आपके बालों का। तो इस तरीके से लगाते लगाते जाना है पूरा जब तक कि आपका डोनेट बन अच्छे से हाइड ना हो जाए। और अच्छे से लेयर्स को चिपका के आपस में यू पिन दो चार लगा दीजिएगा बीच में ताकि जो आपका आपने ट्विस्टिंग की है वो अच्छे से प्रॉपर दिखे एंड कहीं से भी डोनेट बन ना दिखे। फिर से यहाँ पे मैं लेयर लेके ट्विस्ट कर रही हूँ एंड इसको डोनेट बन के ऊपर से इस तरीके से लेके जाएंगे और इस तरीके से लगा देंगे। ओके, तो ये देखिए इतना हमने बना लिया है। इसके बाद से आपको क्या करना है, जो आपके हेयर्स जो बचे हुए हैं नीचे के, अच्छे से इसको सेट कर देंगे। दो चार यू पिन्स लगा के अच्छे से सिक्योर कर देना है। अब आपके पास जो हेयर बचे हुए हैं उनको सिंपली टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। यू पिन को अच्छे से लगा देंगे ट्विस्टिंग के साथ। देखिए यहाँ पे दिक्कत हो रहा है तो इसको अच्छे से पकड़ के मैं मैंने लगा दिया है। अब जितना हेयर बचा हो उसको सिंपली टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे और अगेन जिस तरीके से हमने पतली पतली लेयर्स की ट्विस्टिंग की थी इसी तरीके से एक मोटे सारे हेयर को लेके और ट्विस्टिंग कर देंगे। और यहाँ पे जो हमारा हमने हमारा बन एक्स्ट्रा हेयर सॉरी जो गैपिंग बचा हुआ है उसके ऊपर इस तरीके से राउंड राउंड लपेट के यू पिन से इसको सिक्योर कर देंगे। बहुत ही सुंदर सा पार्टी बन, वेडिंग बन, आप दुल्हन पे भी ये hairstyle बना सकते हो या फिर कोई गाउन ड्रेस वगैरह पहन रहा है तो ये बना के आप उसको यू पिन से, फ्लावर वाली यू पिन से सजा सकते हो, जिससे कि आपके बन को बहुत अच्छा सा लुक मिल जाएगा, डिफरेंट लुक मिलेगा और आपका जो लुक है वो बहुत स्टाइलिश सा हो जाएगा। तो ये है बन का फाइनल लुक। तो देख सकते हो कितना अच्छा और कितना खूबसूरत सा आपको लग रहा है ये। और क्या यहाँ पे मुझे अनमैनेज लग रहा है तो यहाँ पे एक यू पिन और लेके और इस तरीके से लगा दूँगी। ओके, तो ये देखिए पूरा हमारा बन यहाँ पे बन के रेडी हो गया और बहुत काफ़ी अच्छा और स्टाइलिश सा लुक आपको मिल जाएगा यहाँ पे। अब चलते हैं सेकंड बन hairstyle की तरफ, जो कि आप दूसरा भी जो बन है वो भी आप वेडिंग में, पार्टी में, गाउन के साथ, साड़ी के साथ बना सकते हो। तो चलिए, तो ये देखिए दूसरा hairstyle स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने एक सिंपली पोनी बना ली है। पोनी के बाद आपको क्या करना है, एक डोनेट बन लेना है एंड डोनेट बन को रबड़ बैंड के ऊपर अच्छे से लगा देना है इस तरीके से। तो यहाँ पे इस तरीके से हाफ हाफ हेयर को लेना है एंड एक रबड़ बैंड की मदद से इसको अच्छे से लगा देना है। एक पतला सा लेयर लेके आपको इसके बीच में से निकाल लेना है डोनेट बन के, अच्छे से कॉम करके एक पतला सा लेयर लेके इस तरीके से रबड़ बैंड को लगाएंगे और लेयर को ऊपर की तरफ खींच लेंगे सिंपली इस तरीके से। ओके, तो ये हमने इस तरीके से फिंगर को लगाया एंड लेयर को खींच लिया। लेयर, लेयर को खींचने के बाद से आपको सिंपली जो आपने लेयर बीच में निकाला है डोनेट बन के, उसको सिंपल सी चोटी बना लेनी है एक। तो इस तरीके से सिंपल सी चोटी गूँथ लेनी है। चोटी गूँथ के चोटी को हल्का हल्का सा लूज करते जाएंगे साइड से। ओके, एंड इसको एंड तक गूँथने के बाद से सिंपली राउंड राउंड इस तरीके से लपेटेंगे इस तरीके से, इस तरीके से राउंड राउंड लपेटेंगे या डोनट बन के बीच में एकदम सेंटर में यू पिन की मदद से यहाँ पे इसको सिक्योर कर देंगे, जिससे कि आपके बन का लुक जो है बहुत डिफरेंट दिखेगा, यूनिक दिखेगा और अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से मैंने लगा दिया है। तीन चार यू पिन से अच्छे से इसको सेट कर लेंगे।
Okay, तो यहाँ पे मैंने सेट कर दिया है। अभी जो साइड के हेयर बचे हैं उनको आपस में ट्विस्ट करते जाएंगे। इस तरीके से थोड़ा सा लेयर लिया है मैंने, इसको टू पार्ट्स में डिवाइड किया और ट्विस्ट करते जाएंगे। जितने हेयर बचे हैं सबको साथ में ले लेके इस तरीके से ट्विस्ट करते जाएंगे और थोड़ा थोड़ा सा इसको खींचेंगे और बन का फाइनल लुक जो आता है वो मैं भी आप लोग को दिखाती हूँ। तो इस तरीके से पूरा खींचते जाएंगे, एंड तक पूरा ट्विस्टिंग कर, ट्विस्टिंग को करेंगे। ये देखिए कितने आसानी से आप इतना स्टाइलिश सा और खूबसूरत सा बन बना लोगे, वो भी सिर्फ एक डोनट बन की मदद से। और यू पिन्स चाहिए, कुछ एक डोनट बन चाहिए, एक रबड़ बैंड चाहिए और कुछ यू पिन्स की मदद से पार्टी वेडिंग में इस, इस तरीके की स्टाइलिश और Easy hairstyle आप बना सकते हो। अब इसको यू पिन से सेट कर देंगे। तो इस तरीके से ट्विस्ट कर लिया है और बन के चारों तरफ इसको लपेटते हुए यू पिन से सेट कर लेंगे। और इस पर आप रोज़ वाले यू पिन्स थोड़े बहुत लगा देंगे जिससे कि आपका बन का लुक जो है वो और अच्छा और स्टाइलिश सा दिखे। तो यहाँ पे मैंने लगा दिया है, ये देख सकते हो आप। काफ़ी सुंदर सा स्टाइलिश सा आपका बन बन के रेडी हो जाएगा। पार्टी में, वेडिंग में, गाउन ड्रेस के साथ, साड़ी के साथ आप ये बन ट्राई कर सकते हो। एंड इसके ऊपर पल्लू सेट कर दोगे, काफ़ी अच्छे से अच्छा लुक आएगा। नेट वाली दुपट्टा है तो ये आपका hairstyle भी काफ़ी अच्छे से दिखेगा। तो मैं यहाँ पे यू पिन्स लगा ले रही हूँ फ्लावर वाले, लगा के जो इसका फाइनल लुक आ रहा है वो कुछ इस तरीके का दिखेगा। तो अच्छे से यू पिन्स में लगा ले रही हूँ, आपको जहाँ भी लगे वहाँ पे आप लगा के अपने बन को डेकोरेट कर सकते हो और एक अच्छा सा लुक दे सकते हो। ओके, कोशिश कीजिए कि आप यू पिन्स जो होती है वो इनविजिबल पिन्स लें जब फ्लावर वाले होते हैं तो, और या फिर पल्लू सेट करने के लिए। तो ये है बन का फाइनल लुक, देखिए कितना प्यारा सा लुक आ गया आपके बन का। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और भी इस तरीके की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Thanks for watching, love you all, take care, bye bye.